Hello all my dear students, welcome back again on my YouTube channel Literature World. My name is Harpreet Singh Brar. आप मेरे को फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो। मेरी आईडीज़ आपको स्क्रीन पर शो हो रही है, बराड़ दीप लिरिक्स नाम से आईडीज़ हैं, ताकि आपकी कोई भी इंक्वायरी होती है, आपको कुछ पूछना होता है तो आप इन पर मेरे से कनेक्ट कर सकते हो। चलिए आज की हमारी वीडियो की बात करते हैं। आज की हमारी वीडियो रहेगी biography of Manju Kapur. R P S C second grade के सिलेबस के अकॉर्डिंग हम वीडियोस को बना रहे थे, इंडियन राइटर्स को पढ़ रहे थे। ये हमारी वीडियो नंबर टेन है। इससे पहले जितने भी अपने इंडियन राइटर्स को आपके सिलेबस में दिया हुआ है, आर के नारायण, रविंद्रनाथ टैगोर, मुल्कराज आनंद, शशि देशपांडे, अनीता देसाई और जितने भी सारे के सारे मैं कवर कर चुका हूँ। आज मंजू कपूर को देखेंगे। ये वीडियो लिटरेचर के स्टूडेंट्स के लिए R P S C second grade, first grade, T G T, P G T, जहाँ पर भी आपका इंग्लिश लिटरेचर सब्जेक्ट बन रहा है उसके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। डिटेल से मैं बात करूँगा, बिल्कुल डिटेल से। चलिए शुरू करते हैं। तो पहले ही स्लाइड मैंने सोर्स लिया है आपके विकीपीडिया से, ताकि आपको ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकूं मंजू कपूर के बारे में। Manju Kapur is an Indian novelist, मतलब ये नॉवलिस्ट हैं। पोइट्री में, स्टोरीज़ के अंदर बाकी जितने भी लिटरेरी फॉर्म्स होती हैं उनमें कम है, बट ज़्यादातर इनको कंसीडर किया जाएगा नॉवलिस्ट के तौर पर, ठीक है। <clears throat> Her first novel Difficult Daughters, इनका पहला जो नॉवल था डिफ़िकल्ट डॉटर्स, पहले ही नॉवल ने कॉमनवेल्थ राइटर्स प्राइज़ को विन किया नाइनटीन नाइंटी नाइन के अंदर। First best first book Europe and South Asia. तो इस स्लाइड से आपको याद रखना है कि मंजू कपूर एक नॉवलिस्ट हैं और इनका पहला नॉवल डिफ़िकल्ट डॉटर्स इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इस नॉवल के लिए इनको कॉमनवेल्थ राइटर्स प्राइज़ मिला था। कब मिला था? नाइनटीन नाइंटी नाइन के अंदर। इनका जन्म अमृतसर पंजाब के अंदर हुआ, इंडिया में। श्री अमृतसर साहिब पंजाब का डिस्ट्रिक्ट है। मैं तो खुद पंजाबी हूँ तो भाई पता है, ठीक है। अगर आप दूर किसी और स्टेट से विन कर रहे हो तो शायद आपने नाम नहीं सुना होगा, बट सुना होगा क्योंकि गोल्ड टेम्पल यहीं पे है। इनके जो स्पाउस हैं, इनके जो पति हैं, उनका नाम है गन निधि डालमिया। इनके तीन बच्चे हैं। अब यहाँ से आपका कोई क्वेश्चन नहीं बनने वाला, वो नहीं पूछा कि अमृतसर से कौन है या फिर इनके पति का नाम क्या है या फिर कितने बच्चे हैं, ये क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। तो इस स्लाइड को हम आगे स्किप कर देते हैं। हाँ, इतना इंपॉर्टेंट है कि आपको बेसिकली जानकारी के लिए बता दूं कि अभी ये प्रेजेंट टाइम के अंदर न्यू दिल्ली के अंदर रहती हैं।
अवार्ड्स की बात करें, ऑनर्स की बात करें, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ से। दो हज़ार ग्यारह के अंदर इनको D S C prize for South Asian literature इनको मिला, शॉर्ट लिस्ट किया गया। इनका वर्क था the immigrant, हम आगे भी देखेंगे, मैं आपको फ़ोटोज़ भी दिखाऊंगा कि कौन कौन से वर्क है इनके, ठीक है। फिर हमने बात कर ली, स्टार्टिंग में बात कर ली कि नाइनटीन नाइंटी नाइन के अंदर इनको क्या मिला था, कॉमनवेल्थ राइटर्स प्राइज़ मिला। हाँ, आपको मैं यहाँ पे एक चीज़ नहीं बता सकता हूँ कि ये कॉमनवेल्थ वर्ड क्या है। देखिए, जहाँ पर अंग्रेज़ों ने राज किया, जिन जिन कंट्रीज़ के अंदर वो उन्होंने रूल किया, जब वो देश आज़ाद हो गए, जैसे कि इंडिया, तो आज़ाद होने पर ये माना गया कि इन कंट्रीज़ की जो वेल्थ है, इकोनॉमिक पावर है, इनका जो धन है, संपत्ति है, वो लगभग कॉमन थी, इसलिए उन कंट्रीज़ को नाम दे दिया गया कॉमनवेल्थ। तो जितनी भी इंडिया की कॉलोनीज, यूरोपियंस की कॉलोनीज जो रही, जहाँ जहाँ पर अंग्रेज़ों ने राज किया, उन कंट्रीज़ को हम आज कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ के नाम से जानते हैं। तो उन कंट्रीज़ का एक अवार्ड कह दीजिए, प्राइज़ कह दीजिए, जिस प्राइज़ का नाम है कॉमनवेल्थ राइटर्स प्राइज़, वो इनको मिला था। इनकी बुक डिफ़िकल्ट डॉटर्स इनका फर्स्ट नॉवल था, ठीक है। अब इनके वर्क्स की मैं बात करूंगा, इनके कौन कौन से वर्क्स, मतलब इनके कौन कौन से नॉवेल्स हैं, कौन कौन सी किताबें हैं। तो पहला ही डिफ़िकल्ट डॉटर्स, पेंगुइन इंडिया ने इसको पब्लिश किया, क्योंकि कोई भी किताब आप लिख कर जाते हो उसको पब्लिश करवाने के लिए कोई पब्लिशर चाहिए होता है, क्योंकि हम जो भी राइटर वो पेज पर लिखता है पहले अपनी कुछ भी वर्क को, फिर उनको प्रिंट करना, उनको पब्लिश करवाना, कोई ना कोई कंपनी ये काम करती है। तो उसका नाम है पेंगुइन इंडिया। और ये नॉवल कब आया था? नाइनटीन नाइंटी एट के अंदर आया था, ठीक है। और अगले ही साल इसको अवार्ड मिल गया Commonwealth writers prize. Number second पे है ए मैरिड वुमेन, इसको इंडिया इंक ने पब्लिश किया दो हज़ार तीन के अंदर, ठीक है। इनका थर्ड वर्क रहा होम, रैंडम हाउस इंडिया ने पब्लिश करवाया दो हज़ार छह के अंदर। नंबर फोर पे है the immigrant, Random House India ने रैंडम हाउस ने पब्लिश किया दो हज़ार आठ के अंदर। इसके बाद में नंबर फाइव पे है कस्टडी। देखिए, इन कस्टडी अनीता देसाई का नॉवल है और अकेला कस्टडी जो नॉवल है वो आपके Manju Kapur का है, ये दो हज़ार ग्यारह के अंदर आया। तो ये स्लाइड आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर फाइव वर्क दिए गए और फाइव के फाइव में से एक तो डिफ़िकल्ट डॉटर्स इंपॉर्टेंट है, number second a married woman भी इंपॉर्टेंट है, नंबर थर्ड होम, नंबर चार पे इमिग्रेंट और नंबर पाँच पे कस्टडी। ये पांच के पांच वर्क इंपॉर्टेंट हैं। आगे भी मैं इनके बारे में बात बताऊंगा, कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आगे बताऊंगा, ठीक है।
वर्क्स की, इनके नॉवेल्स की बात करें तो इमी कस्टडी के बाद में शेपिंग the world, नीचे नीचे देखिए, shaping the world, women writers on themselves, ठीक है, ये दो हज़ार चौदह के अंदर आया। और ब्रदर्स दो हज़ार सोलह के अंदर, यानी कि अब दो हज़ार बाईस चल रहा है तो भाई आज से आठ साल पहले। ये लास्ट वाला वर्क भी इंपॉर्टेंट है ब्रदर्स, क्योंकि वो पूछ लेते हैं कि भाई which one of the last work by Manju Kapur. अब इनके जो वर्क्स हैं, इनके जो नॉवेल्स हैं, जो भी इन्होंने नॉवल लिखे हैं, उन पर टेलीविज़न के शो बने हुए हैं। आपने बहुत लोगों ने तो भाई नाटक सुना होगा, ये है मोहब्बतें, जो कि स्टार प्लस पर आता था, हिंदी के वर्जन था उसका। वो एक जो इनका वर्क था एकता कपूर प्रोडक्शन ने टेलीविज़न पर चलाया था बालाजी टेल, टेलीफिल्म के द्वारा, ठीक है, ये है मोहब्बतें। इसके अलावा Manju Kapur का जो नॉवल है Custody has been the basic of the daily soap opera. अच्छा, इनका जो कस्टडी नॉवल था, हमने देखा था पीछे, कस्टडी कब आया था, दो हज़ार ग्यारह के अंदर आया था। उस कस्टडी नॉवल पर बेस्ड कुछ सीरियल्स बनाए गए, जिनमें से एक है ये है मोहब्बतें स्टार प्लस पर। अलग एक मराठी इसी वर्क पर, कस्टडी वर्क पर ही मराठी के अंदर, ये जो ये है मोहब्बतें, ये तो हिंदी के अंदर हो गया स्टार प्लस पर, और मराठी के अंदर पर इसी कहानी पर नलाकत सारे गादले, ये मराठी भाषा का शब्द है, हो सकता है मैं गलत प्रोनाउंस करूं, ठीक है, थोड़ा अंडरस्टैंड कर लीजिए। मराठी के अंदर जोशी प्रोडक्शन ने चलाया। फिर इनका इसी के कस्टडी पर बेस्ड एक और serial serial Pranayam on the ascent and Malayalam, ये मलयालम के अंदर आया। प्राणायाम के बाद में कल्याण मुदल काडाल बाराई, ये स्टार विजय तमिल के अंदर। तो यानी कि इनका जो कस्टडी जो नॉवल है इतना इंपॉर्टेंट है, तमिल के अंदर नाटक बन गया, मलयालम के अंदर बन गया, मराठी में बन गया और हिंदी के अंदर, इसलिए ये नॉवल इनका इंपॉर्टेंट है कस्टडी, याद रखना। फिर इनके कुछ <clears throat> नीचे वर्क दे रखा है, मौन निये कच्चा कच्ची ऑन स्टार जलसा इन बंगाली, तो बंगाली के अंदर भी। इसके अलावा परदेश में है मेरा दिल telecast on Star Plus under Ekta Kapoor production house Balaji Telefilms is based on the Manju Kapur novel the Immigrant. जो इनका जो नॉवल था इमिग्रेंट, कब आया था भाई इमिग्रेंट, यहाँ पे देखिए इमिग्रेंट दो हज़ार आठ के अंदर। तो जो दो हज़ार आठ के अंदर आया उस पर भी एक नाटक बना हुआ है, नाटक का नाम है परदेश में है परदेश में है मेरा दिल, स्टार प्लस पर ये नाटक आता था या आता वो आप देख लीजिए, ठीक है। फिर इनका the married woman is a web series under Ekta Kapoor production and is available on at Balaji. It is based on the Manju Kapoor novel a married woman. तो ए मैरिड वुमेन नाम की एक वेब सीरीज भी चलाई गई जो कि इनका नॉवल ए मैरिड वुमेन पर बेस्ड है। तो इनके तीन novel Custody, और the immigrant, number third a married woman. इन तीनों पर टीवी सीरियल्स बन चुके हैं, इसलिए इम्पोर्टेंट है। <clears throat> अब हम थोड़ा सा इनके बारे में जो जानकारी अभी जो मैंने बताया सारी की सारी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन थी, विकीपीडिया से ये सारी की सारी स्लाइड्स हैं, ठीक है। अब हम थोड़ा सा इसमें और देख लेते हैं Manju Kapur के बारे में। अब जो बेसिक जानकारी आपको चाहिए, देखिए इनका जन्म फर्स्ट जनवरी नाइनटीन फोर्टी एट उन्नीस सौ अड़तालीस में हुआ, अमृतसर में हुआ, ठीक है। मैरिड, शादी इनकी हुई गन नदीनी दालिमा के साथ, इनके हस्बैंड का नाम है। अभी ये प्रेजेंट टाइम के अंदर दिल्ली में रहते हैं। एजुकेशन की बात करें तो M A from Dalhousie University in Halifax Canada, Canada से की है इन्होंने एम ए, और एम फिल की है दिल्ली यूनिवर्सिटी से। ऑक्यूपेशन की बात करें, अब तक अब तक आप जान चुके होंगे कि ये एक नॉवलिस्ट हैं, a professor of English at Miranda House Delhi University in Delhi. तो ये एक प्रोफेसर, एज ए प्रोफेसर भी काम कर रहे हैं दिल्ली के अंदर, जो मिरांडा हाउस यूनिवर्सिटी है उसमें। अवार्ड की बात करें, हालांकि मैंने पीछे बात कर ली बट थोड़ा स्लाइड से देख लीजिए आपको याद दिलवाने के लिए। अवार्ड इंपॉर्टेंट है, नाइन्टी नाइन के अंदर Commonwealth Writers Prize for first novel Difficult Daughters. Difficult Daughters की बुक का कवर पेज आप स्लाइड में देख सकते हो, साइड में दे रखा है, ये इनकी बुक का कवर पेज है डिफिकल्ट डॉटर्स। फिर दो हज़ार ग्यारह के अंदर D C S Prize for the South Asian literature, ये प्राइज़ के लिए इनको शॉर्ट लिस्टेड किया गया था, इनको मिला नहीं, शॉर्ट लिस्टेड किया गया। और वो वर्क कौन सा था इनका, the immigrant, याद रखना इमिग्रेंट। वर्क्स की बात करें, डिफिकल्ट डॉटर्स उन्नीस सौ अट्ठानवे के अंदर फर्स्ट नॉवल था। फिर number second a married woman दो हज़ार दो के अंदर इनका सेकंड नॉवल था, और होम दो हज़ार छह के अंदर इनका थर्ड नॉवल था। The immigrant दो हज़ार आठ के अंदर, कस्टडी दो हज़ार ग्यारह के अंदर, shaping the world women writers on themselves दो हज़ार चौदह के अंदर, और ब्रदर्स दो हज़ार सोलह के अंदर। Manju Kapur's writing reflect the experience of women in real world. ये जो भी लिखती हैं, आपको पता ही है कि हमने शशि देशपांडे जी को देखा, अनीता देसाई जी को देखा, ये सारी की सारी जितनी भी फीमेल राइटर्स हैं वो सारी की सारी जितनी भी फीमेल्स को एक सोसाइटी के अंदर प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है उन पर ज़्यादातर ये लिखती हैं। तो इन्होंने भी भाई इनका जो वर्क्स हैं वो वुमेन्स की जो रियल वर्ल्ड के अंदर क्या एक्सपीरियंस वो फेस करती हैं उन पर लिखा। She writes about personal experience, problems, spaces and identity crisis. अपना जो पर्सनल जिन्होंने जो फेस किया वो कुछ लिखा। She writes what today's women can relate easily and see her novels as of their own life. इनके नॉवेल्स को पढ़कर कोई भी वुमेन उनको ऐसा लगता है कि जैसे उन्हीं की लाइफ के बारे में लिखा गया है। She deals with the traditional and modernist ethos. जो भी ट्रेडिशनल और मॉडर्निज्म के इथोज हैं, कल्चर्स हैं, उन पर ये लिखती हैं। Women trying to find their identity, कि इन सभी के कल्चर्स के अंदर, रीति रिवाजों के अंदर एक वुमेन की आइडेंटिटी कहाँ खो गई, ये इनका थीम रहता है।
Kapoor's female characters are highly individualistic and sensitive. They never surrender but react against it. तो ये तो आपको जस्ट आपको थोड़ा एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि फैक्चुअल क्वेश्चन आरपीएससी तो ऊपर ऊपर से पूछ लेगा, बट अगर आप कोई बड़े एग्जाम की तैयारी कर रहे हो जैसे यूजीसी नेट हो गया, तो वहाँ पर आपको इनको पता होना चाहिए। वो पूछ लेगा कि कोई आ, कुछ लाइनें लिख देगा कि ये किसके बारे में है, किसके नॉवेल्स इस प्रकार की डेफिनेशन से रिलेट करते हैं। Barmati, Astha, Nisha, Shakuntala and Rupa all the searching for their grounds internally interestingly from a wrong threshold. ये कुछ इनके वही करेक्टर्स हैं नॉवेल्स के। Kapoor's film protagonists are mostly educated, spring, aspiring individual caged with and confines a conservative Indian society. Their education leads them to independent thinking for which their family and society became intolerant of them. For Kapoor is appearing the feminism is both a concept and movements in the present century, and it is a new dimensions of to contemporary thinking. कुल मिला के औरतों के बारे में भी, ठीक है। ओवरऑल आप इतना समझ लीजिए कि औरतों की कंडीशन के बारे में इन्होंने लिखा है। <clears throat> Television serials मैंने पीछे बात कर ली थी, थोड़ा आप देख लीजिए। Manju Kapur's novel Custody has been the basic daily soap opera several Indian television channel in various language. यानी कि इनका जो नॉवल है कस्टडी, उस पर एक ही नॉवल पर अलग अलग लैंग्वेजेस के अंदर बहुत सारे टीवी सीरियल्स बन चुके हैं। फोटोज़ आपके साइड में दे रखा है, इधर देख लीजिए। ये बीच में जो फोटो लगी हुई है ये आपका ये है मोहब्बतें, स्टार प्लस पर जो आता था उसका ये फोटो लिया गया है। ये है मोहब्बतें इन हिंदी, प्रणयम इन मलयालम, कल्याण मुडाल कंडाल इन तमिल, अवानु मत्था सरवानी इन कन्नड़। हो सकता है मैं इनके नाम सही नाम प्रोनाउंस कर पाऊँ, क्योंकि ये मलयालम वाला मलयालम के अंदर है, तमिल वाला तमिल में है, कन्नड़ वाला कन्नड़ के अंदर है, आगे तेलुगु तेलुगु के अंदर है, बंगाली के अंदर है, ठीक है। ये ऊपर जो दिए हैं ये सारे के सारे कस्टडी पर बेस्ड हैं। परदेश में है दिल मेरा is based on the Manju Kapur novel the Immigrant. Immigrant की फोटो यहाँ पे दे रखी है, हालांकि मैंने आगे आपको दिखाऊंगा, अलग अलग और दिखा दूंगा, ठीक है। तो परदेश में है मेरा दिल और ये है मोहब्बतें, इनको मत भूलना। <clears throat> तो चलिए मैं स्लाइड पर आ चुका हूँ। अब आपको बुक्स के बारे में दिखाता हूँ, इनके बुक्स कौन कौन सी हैं। कवर पेज दिखाऊंगा उनके, कुछ देख लिए, जैसे कि ये देख लिया मंजू कपूर का डिफ़िकल्ट डॉटर्स, इंपॉर्टेंट है याद रखना, फर्स्ट नॉवल है। कॉमनवेल्थ राइटर्स प्राइज इनको इस वर्क के लिए मिला था नाइनटीन नाइंटी नाइन के अंदर। वर्क आया कब था? नाइनटीन नाइंटी एट के अंदर।
Manju Kapur कस्टडी, जिस पर अभी बताया था नॉवल बन चुका है, ठीक है, कस्टडी भी बन चुका है, ये इनका नॉवल है। देखिए कितना बढ़िया कवर पेज है। कवर पेज दिखाने का मेरा टारगेट यही होता है कि आ, हम थोड़ा सा लिंक कर पाते हैं चीज़ों को कि यार इतना बढ़िया वर्क है। मैं तो लिटरेचर जब भी पढ़ता हूँ तो मैं बड़ा इंटरेस्टिंग लगता है बुक्स को देखना कि यार डिफरेंट डिफरेंट टाइप की बुक्स होंगी, कितना बढ़िया कवर पेज होगा ना, कवर पेज होगा, तो इसलिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये इनके भाई सारे के सारे नॉवेल्स, वाह क्या बात है, कितनी बढ़िया कवर पेज है। Difficult daughters, a married woman, home, the immigrant, custody, ये पांच के पांच तो भाई मैं कहता हूँ कि स्क्रीनशॉट ले ले लीजिए और अपने स्टेटस पर लगा लीजिए, क्योंकि अपना जिस प्रकार का आप एनवायरनमेंट क्रिएट करोगे ना, थोड़ा लगना चाहिए कि भाई लिटरेचर के स्टूडेंट हो आप, ठीक है। मंजू कपूर का होम, ए मैरिड वुमेन, ये रहा इनका the immigrant, जिस पर आपका नाटक बना था, जिस देश में दिल रहता है, परदेश में दिल रहता है। और ये है आपका नाटक, ये है मोहब्बतें, सोमवार से रविवार साढ़े बारह बजे स्टार प्लस पर। अगर आप चाहो तो देखना चाहो तो भी देख सकते हो, यूट्यूब का ज़माना है, क्योंकि स्टार प्लस पर नहीं तो यूट्यूब पे पड़ा होगा। <clears throat> तो ये थी अपनी बायोग्राफी मंजू कपूर के बारे में। वीडियो नंबर टेन थी ये मंजू कपूर जी के बारे में। इसके बाद में हमारी लास्ट वीडियो रहेगी अरुंधति रॉय के बारे में। लास्ट आपको सर वहाँ पे तो फिफ्टीन राइटर्स दे रखे हैं, बाकी कहाँ पे गए? तो बाकी की मैं वीडियो तो ऑलरेडी बना चुका हूँ पहले ही, और आप, आपका बहुत बढ़िया उस पर रिव्यू आ रहा है, क्योंकि रविंद्रनाथ टैगोर की बायोग्राफी पर तो साठ हज़ार के तकरीबन व्यू आ चुके हैं। उसके बाद में तोरू दत्त हो चुकी है आपकी, निज़िम एज़िकिल हो गए, कमला दास, इन चारों की बायोग्राफी मैं पिछले साल ही कवर कर चुका था, ठीक है। इसलिए आपके ग्यारह यहाँ पे हो गए, चार वो हो गए, टोटल हो गए पंद्रह। नंबर दस पे मंजू कपूर थी, नंबर नाइन पे अमिताभ घोष और नंबर एट पे जयंत महापात्रा। नंबर सेवन पे थी आपकी शशि देशपांडे। नंबर सिक्स पर हमने कवर किया था अनीता देसाई जी को। नंबर फाइव पर अरुण कोलातकर जी को। फोर पे Ruskin Ruskin Bond, number three Sarojini Naidu और नंबर टू पे हमारा था मुल्कराज आनंद। और नंबर फर्स्ट जो वीडियो थी अपनी वो थी आर के नारायण, ठीक है। तो कल अपनी लास्ट वीडियो रहेगी, उसके बाद में हम शुरू करेंगे जो भी हमारे टीचिंग मेथड्स हैं, ठीक है, डायरेक्ट मेथड, इनडायरेक्ट मेथड, ये सारे के सारे इंग्लिश वाले जो टीचिंग मेथड्स हैं मैं उनको भी कवर करूँगा। तो भाई आपको ये वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। अगर आपको बढ़िया लगे तो, ना लगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। मेरा काम था पढ़ाना, मैंने पढ़ा दिया। आपकी जो भी फीडबैक फीडबैक है, आपको कोई चीज़ गलत लगी हो, बुरा लगा हो, कोई चीज़ आपको लगे कि सर ये कमी है, तो मोस्ट welcome, आप पक्का लिखिए ताकि मैं उस पर सुधार कर सकूँ, इम्प्रूव कर सकूँ। गल, इंसान गलतियों से सीखता है, ठीक है।
शेयर करना ना करना आपकी मर्जी है। आपने वीडियो को देखा इतना, इसके लिए आपका बहुत बहुत thank you. अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट बायोग्राफी के साथ। Bye bye, thank you, take care.